चांदी के सिक्के का कमाल, आप होंगे मालामाल। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। यदि आप चाहते हैं कि आपका धन बढ़ता रहे, यदि आप चाहते हैं कि छोटे-छोटे कामों से भी बड़ा-बड़ा धन आए, तो फिर आज की वीडियो आपके लिए है। और इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से अपने धन में वृद्धि होते हुए भी देख पाएंगे। क्या उपाय करना है, कैसे करना है, किससे प्रार्थना करनी है, सब कुछ इसी वीडियो में आपको बताने वाले हैं। एंड तक देखना ताकि कोई बात आप भूलो नहीं, कोई बात आपसे छूटे नहीं। तो आइए समझते हैं कि उपाय कैसे करना है। उससे पहले नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, इससे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहेगी। जहाँ तक बात है पैसे कमाने की, तो हर व्यक्ति अपनी तरफ से प्रयास कर रहा है कि वो पैसे कमाए और अपनी योग्यता के अनुसार ही वो पैसे कमा पाने के लिए कोशिश भी कर सकता है। तो इस तरह से अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग रूप में धन कमा रहे होते हैं। अब बात ये आती है कि आपके जीवन में पैसा कैसे बढ़ेगा। तो सीधी सी बात है, माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएं तो चीज़ें ठीक हो सकती हैं। और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना कोई इतना भी कठिन नहीं है। बहुत सामान्य बातें हैं, पहले तो आप उन्हें सुन लीजिए, फिर उपाय की तरफ चलेंगे। सबसे पहला काम तो है रोज़ आपको स्नान करना चाहिए और स्नान करने के बाद किसी ना किसी तरह की सुगंध का प्रयोग करना चाहिए। उसके लिए आप नेचुरल माने फूल वगैरह भी अपने साथ रख सकते हैं या आप परफ्यूम का इस्तेमाल कर सकते हैं। विशेष रूप से इत्र का इस्तेमाल करना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो इत्र का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो वह बहुत अच्छा रहेगा। यदि आप चाहते हैं संसारिक सुखों में आपकी वृद्धि हो, दाम्पत्य जीवन में वृद्धि हो, तो नाभि पर इत्र लगाना कभी ना भूलें। नाभि पर इत्र रोज़ लगाइए, माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होंगी, शुक्र भी प्रसन्न होगा, जिससे कि सुख समृद्धि घर में बढ़ती है और धन की कमी नहीं होती है, प्रेम की भी कमी नहीं होती। जहाँ धन है वहाँ सब कुछ है, ये मान के चलिएगा। कुछ और बातें जिसके कारण से पैसा होने के बाद भी परिवार बिगड़ जाते हैं, उसका रीज़न कभी और डिस्कस कर लेंगे। लेकिन यह मान के चलिए कि धन है तो सुख समृद्धि आपकी आ जाती है आपके साथ। अगर आपके पास पैसे की कमी है तो आप अपने प्रेम को भी बहुत अच्छे से प्रकट नहीं कर पाते, क्योंकि कहीं ना कहीं लिमिट लगी हुई है, कहीं ना कहीं एक आपके ऊपर बंधन है कि आप इससे ज़्यादा तो बोल ही नहीं पाएंगे। आप कहीं घुमाने टहलाने की बात कैसे कर पाएंगे अगर आपके पास पैसा नहीं है। आप कहीं कुछ अलग उसको खिलाने पिलाने की बात कैसे कर सकते हैं। आप उसके लिए कुछ महंगा, कुछ ऐसा जो उसे पसंद हो, वो कर पाने में भी सक्षम नहीं पाते हैं, सिर्फ धन की कमी के कारण। संतुष्टि अलग बात है, संतुष्टि आप में है तो ये तो बहुत अच्छी बात है, किंतु महत्वाकांक्षी होना भी कोई बुरी बात नहीं है। अब उपाय की बात कर लेते हैं। फिर उपाय में आपको एक चांदी का सिक्का चाहिए, तो वो कैसा भी, आपने हल्का लिया, भारी लिया, छोटा लिया, बड़ा लिया, इट डजेंट मैटर, आप लीजिए, कुछ भी ले सकते हैं।
जब आप पूजा पाठ करें तो पूजा पाठ करते समय इसको शुभ दिनों में, शांत दिनों में, सोमवार के दिन में, बुधवार के दिन में, गुरुवार के दिन में, शुक्रवार के दिन में, ऐसे दिनों में आप इसकी पूजा कर लें एक बार माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए। इसी सिक्के पर आपको सिंदूर भी चढ़ा देना है, इसी सिक्के पर आपको इत्र भी चढ़ा देना है, इसी सिक्के पर थोड़ी सी हल्दी भी लगा देनी है। इसी सिक्के को आप एक लाल कपड़े में बांध करके अपनी तिजोरी वाले स्थान में फिर रख लें। बस इतनी सी बात है। धूप जला करके जिस जब आप कपड़े में बांधते हैं तो धूप जला के इसको थोड़ा उसके धुएँ में सेंक दीजिए, जिसको कहते हैं धूप दिखाना। तो आप इसे थोड़ी धूप दिखा दीजिए और फिर इसे अपनी तिजोरी में रखिए। माता लक्ष्मी का आपको ध्यान रखना है हमेशा और हर एक शुभ घड़ी में, हर एक शुभ समय पर जब जब आपके परिवार में कुछ भी शुभ कार्य आप कर रहे हैं, उस दौरान इस सिक्के की पूजा माता लक्ष्मी के रूप में अवश्य ही करनी है। और एक एक चीज़ इसके साथ में और कर लीजिएगा कि धन स्थान हमेशा दक्षिण की दीवार पर रखिएगा। जो आप तिजोरी लगाते हैं, किसी अलमारी में पैसे रखते हैं, जहाँ भी रखते हैं, तो आपकी अलमारी दक्षिण की दीवार से लगी हो, कमरा आप चाहे जो रखते हैं, दक्षिण की दीवार से लगी हो, बीच में है या एक किनारे है, इसमें बस इतना ध्यान रखना कि वो दक्षिण पश्चिम के कोने पर ना लेके जाइएगा, बाकी पूरब की तरफ आप करके रखेंगे तो उसमें धन वृद्धि होती रहेगी। अगर ठीक उसी के सामने कोई आप शीशा लगा के रखते हैं तो ये और अच्छा रहेगा, इससे धन वृद्धि और अच्छी मानी जाएगी। उम्मीद करूंगा आपको पूरा उपाय समझ गए होंगे आप, कैसे करना है, कब करना है, और ये करके आपको छोड़ देना है, समय समय पर इसको रिचार्ज करते रहना है, है ना। बस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।